साथियों नमस्कार। वर्ष 2024 के नव नूतन शुभारंभ पर सबको हमारी तरफ से व हमारे चैनल की तरफ से हार्दिक शुभकामनाएँ। और हमारे ब्लॉग को पूरा तथ्यात्मक और तार्किक रूप से अवश्य सुनिए और इस पर मंथन करिए। एक एक शब्द बड़े अनमोल हैं और मैंने इन अनमोल शब्दों का संकलन उसी पांडाल और त्रिपाल के बीच में किया था, जहाँ पर प्रभु की जन्मभूमि है और प्रभु विराजमान थे। उसी का थोड़ा सा आप सार अवश्य सुनिए और आनंदित होइए। और इस प्रभु श्री राम जी की यात्रा को बीच में अवरोध मत देना, तुरंत अपने मिलने जुलने वालों को भी भेजना, जिससे ये जो वर्तमान में प्रबंध कमेटी श्री चंपत राय साहब हैं, श्री नृपेंद्र मिश्र साहब हैं, राजा साहब अयोध्या श्री मिश्र जी साहब हैं और माननीय हमारे मुख्यमंत्री साहब, प्रधानमंत्री साहब तक ये पहुँचे और इस पर विचार हो। पौधे चौरासी लगना है और पांच राज गद्दियाँ वहाँ पे डाली जाना है। यही अखंड अखंडता है और यही दूरदर्शिता और महान संदेश होगा। सुनिए पूरा, बहुत ही मार्मिक सुनिए, बहुत ही गंभीर विषय है, सुनिए अवश्य, पूरा सुनिए और मंथन करिए। साथियों नमस्कार, मैं राम प्रताप सिंह कुशवाहा, हमारे चैनल Gyan And knowledge की शाखा मंथन में आप सबका बहुत बहुत अभिनंदन है, स्वागत है, वेलकम है। आज का विषय बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज का जो विषय का केंद्र बिंदु है वो दुनिया का सबसे बड़ा विवाद जो लगभग 500 वर्ष, पाँच सहस्त्र शताब्दी चला और उसका पटापेक्ष हो रहा है 22 जनवरी 2024 को कच्छप द्वादश के शुभ मुहूर्त में बारह बज के उनतीस मिनट से बारह बज के तीस मिनट चौबीस सेकंड, मतलब चौरासी सेकंड है। तो चौरासी ही चौरासी लाख योनियां हैं, उसी में लाख हटा दीजिए, चौरासी बचेगा। तो आप ये समझिए कि प्रभु की माया कितनी बलवती है और हमारे पूर्वज कितने महान हैं। अच्छा, हमारा विषय जो होता है वो कुछ हटके होता है भाई, ये भी थोड़ा ध्यान रखिए। हम कोई वो चैनल और राष्ट्रीय समाचार चैनल वाले नहीं हैं कि एक ही बात को बार-बार दोहराते रहें। हमारी चैनल में, हमारे चैनल में जो मंथन होता है वो समुद्र मंथन की तरह है। समुद्र मंथन हुआ हो या ना हुआ हो, लेकिन आठ अरब आबादी की आबादी के जो लोग हैं उनमें हर व्यक्ति में अलग-अलग मंथन होता है और अलग-अलग सबकी दृष्टि होती है और उसी दृष्टि से आदमी अपने विचार बनाता है, जो विचारधारा कहलाती है। तो चलिए आज हम अयोध्या में उस स्थान पर ले चलते हैं, जो जन्मभूमि के नाम से जाना जाता है प्रभु की। और जहाँ पर वर्ष 2009 में मैंने ढाई दिन एक पुलिस अधिकारी के रूप में उस पुण्यमयी पंडाल के नीचे, त्रिपाल के नीचे, जहाँ भगवान विराजमान थे, प्रभु भगवान श्री राम जी अपने सहोदर भाइयों और संकट मोचन हनुमान जी के साथ विराजमान थे, उस पंडाल के अंदर मैंने ड्यूटी ढाई दिन दी है और ढाई दिन का मुझे आशीर्वाद प्राप्त हुआ है। मैंने ईश्वर को स्पर्श भी किया है, मतलब मूर्तियों, विग्रह, भगवान की विग्रहों को, क्योंकि वहाँ पर उस पंडाल के अंदर पुजारी जी के अलावा सिर्फ एक सब इंस्पेक्टर और एक सिपाही ही जाया करते थे। और सत्य बात तो यह है कि भगवान ने इन 500 वर्षों में इतना बड़ा संदेश हम मानवों को दिया है कि दुर्लभ संदेश। क्या पंडाल के अंदर कभी यह नहीं पूछा गया कि आप किस जाति के हैं, किस धर्म के हैं, किस संप्रदाय के हैं। 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को जब पदार्पण हुआ था प्रभु का तथाकथित ढांचा में, ज़्यादा विवाद का विषय हम नहीं चाहते, देश में शांति चाहते हैं और इसलिए हम कोई भड़कीली बात नहीं कहेंगे, लेकिन जो सत्य है वो उस समय ड्यूटी दे रहे थे श्री शेर सिंह, और शेर सिंह साहब ने ड्यूटी बदली थी बरकत अली साहब ने, और बरकत अली साहब ने इस स्वतंत्र भारत में सबसे पहले प्रभु रामचंद्र जी के भाव विहंगम दर्शन एक तरह से किए थे, क्योंकि उन्होंने उन दर्शनों का बखान अपने बयानों में दिया है और उनका बयान लोअर कोर्ट से लेके और सुप्रीम कोर्ट तक रहा है। उसी पंडाल में मैंने ड्यूटी दी है और ये एक सौभाग्य है कि मैं एक पुलिस वाला होकर और ये ब्लॉग भी आप लोगों को बना रहा हूँ। इससे ज़्यादा दुर्लभ संयोग और क्या हो सकता है कि वो 22 जनवरी का दिन भी चश्मदीद भी देख सकता हूँ और नहीं होगा तो मानसिक रूप से तो देख ही लूँगा, क्योंकि वहाँ हमारा प्लेस तो पड़ना नहीं, जैसे आपका प्लेस नहीं पड़ना है। आप भी सोच रहे होगे कि दर्शन किए जाएं भगवान के वहीं पर पहुंच के, लेकिन भाई सुरक्षा व्यवस्था और इतने आप वीआईपी पर्सन हैं नहीं कि आप आठ हज़ार लोगों को निमंत्रण जा रहा है। आप भी सोच रहे होगे कि निमंत्रण आपको भी मिल जाए और मिलना भी चाहिए, लेकिन सबका संभव नहीं है। इसलिए आत्मसंतोष करिए और वहीं से प्रभु श्री राम जी की जय जयकार बोलिए। निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोह कपट छल छिद्र न भावा। बस इसी में सार है दुनिया का। ये राम जी के ही शब्द हैं, प्रभु राम जी के। किसको कहे थे? विभीषण जी को।
हाँ कि निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोह कपट छल छिद्र न भावा। इसलिए अपने मन को छोटा तो मत करें, आप जहाँ हैं वहीं प्रभु राम के दर्शन आपको हो ही जाएँगे। कस्तूरी कुंडल वसे मृग ढूंढे बनमाए, ऐसे घट घट राम हैं दुनिया देखत नाए। कबीर से बड़ा कोई ब्रह्म हुआ नहीं, बस हृदय में हाथ रखिए, ईश्वर के दर्शन आपको हो जाएँगे। क्योंकि जो अंश है वो ईश्वर का ही अंश आपकी आत्मा के रूप में हृदय में विराजमान है। लेकिन कस्तूरी कुंडल वसे मृग ढूंढे बनमाए, घट घट ऐसे ढूंढ रहे हैं हम लोग भगवान को। अरे भगवान तो हृदय में विराजमान है। खैर, लेकिन हाँ भाई भगवान ने कहा है हम नरक निराकार भी हैं, हम साकार भी हैं, हम गुण भी हैं, हम सगुण भी हैं, तो सगुण से ही हम ज़्यादा प्रसन्न हैं। इसलिए आपको मूर्ति जी की पूजा आपको करना ही होगी, क्योंकि भगवान सगुण से ज़्यादा खुश होते हैं। ऐसा भगवान नहीं कहा है, गीता जी में भी कहा है और श्री रामचरितमानस में भी कहा है और वाल्मीकि जी की रामायण में भी कहा है। अच्छा, अब एक और रहस्य प्रधानमंत्री जी की घोषणा जो कल तीस तारीख में हुई, वो भी आप देख लीजिए। उन्होंने तुलसीदास जी को किनारे ही कर दिया, अब वाल्मीकि जी को आ गया, क्योंकि तुलसीदास जी के बहुत विरोधी हो गए थे। कहीं बिहार के शिक्षा मंत्री, कहीं उत्तर प्रदेश के स्वामी जी मान्यवर साहब रोज बोलते हैं, रोज श्री रामचरितमानस को जलाते हैं। रामचरितमानस का एक सार नहीं समझ पा रहे हैं वो। जिस दिन सार समझ जाएँगे उस दिन वास्तव में वो स्वामी ही हो जाएँगे। वो बहुत अच्छे व्यक्ति हैं, मैं उनकी कद्र भी करता हूँ, लेकिन बस बड़ बोलापन उनको जो है कहीं का नहीं रख रहा है। चलिए सुधार करेंगे। आज का विषय बहुत ही विहंगम है, बहुत ही मर्मस्पर्शी है, इसको अवश्य सुनिए। आप निमंत्रण, सबसे पहला निमंत्रण किसको जाना चाहिए, ये भी एक प्रश्न चिन्ह है। और एक और चीज विशेष है पूरे आयोजन में कि रघुपति रीत सदा चले आई, प्राण जाए पर बचन न जाई। उस विचारधारा को यहाँ पर थोड़ा दूर कर दिया गया है, ये अच्छा नहीं किया गया है, इस पे मंथन होना चाहिए। रघुपति रीत सदा चले आई, प्राण जाए पर वचन न जाई। इसमें इसमें बहुत बड़ा रहस्य है, एक विचारधारा को निग्लेक्ट किया गया है। हाँ, लेकिन आज हम आज हम वार्ता करेंगे कि सबसे पहला निमंत्रण कार्ड किसको जाना चाहिए। सबसे ज़्यादा पहला निमंत्रण कार्ड जाना चाहिए महिला शक्ति की रानी श्रीमती जयराज कुंवर, ये हंसावर रियासत है, वहाँ की ये रानी साहिबा थीं। राजा रणविजय सिंह के की वीर गति प्राप्त होने के बाद इन्होंने 1528 में जब श्री राम जन्मभूमि का मंदिर, पावन मंदिर तोड़ा गया था, उस समय इन्होंने रक्षा के लिए अपना हमला किया था विरोधियों के ऊपर। उस समय ये वीर गति को प्राप्त हुई थीं। इनके वंशजों को सबसे पहले बुलाना चाहिए। और उस समय अयोध्या फैजाबाद की एक रियासत थी भीटी, वहाँ के राजा मेहताब सिंह साहब थे। इनको, इनके परिवार के लोगों को बुलाना चाहिए क्योंकि ये 1528 में उस समय शहीद हुए थे और उस समय इन्होंने उन सेनाओं का, शत्रु सेना का विरोध किया था। और फिर इसके बाद राजक रूप देवीदीन पांडे साहब, स्वामी महेशानंद जी और छिहत्तर बार युद्ध हुआ है ये वर्ष 1990 से पहले। 1990 में तो श्री राम कोठारी जी व शरद कोठारी जी बंधु तो नायक हैं ही, लेकिन इसके अलावा जो भी जीवात्माएँ इस महान संकल्प और अभियान में सतत समर्पित रहीं, उनका सबसे पहले उनको निमंत्रण जाना चाहिए। श्री शेर सिंह साहब जो वर्ष उन्नीस सौ उनचास में सुरक्षा ड्यूटी में थे और श्री बरकत अली साहब, विशेष रूप से बरकत अली साहब, जिनको इस स्वतंत्र भारत में पहली बार ईश्वर सत्ता प्रभु श्री राम जी के स्वरूप के तरह से दर्शन हुए थे और उन्होंने उस चमत्कार और उस ईश्वरीय लीला को अपने बयानों में वर्णन भी किया है, जो यहाँ से लेके और माननीय सुप्रीम कोर्ट तक उन्होंने अपने बयानों को बदला नहीं। श्री बरकत अली साहब। दूसरी बार जब क्षेत्रीय रियासतों ने इस व्यवस्था को श्री औरंगजेब और शिवाजी के टाइम समयकाल में जो अमर शहीद अमर शहीद हुए, वीर गति को पाए, वो थे श्री बाबा वैष्णव दास जी, कुंवर गोपाल सिंह जी, ठाकुर श्री जगदम्बा सिंह जी। इनके परिवार के लोगों को विशेष रूप से सादर आमंत्रित किया जाना चाहिए। यदि महासचिव श्री चंपत राय साहब और जो भी इस प्रबंध कमेटी के सदस्य हैं वो हमारे अगर ब्लॉग को सुने तो मैं निवेदन कर रहा हूं कि इन महान आत्माओं के परिवार के लोगों को अवश्य बुलाया जाए और उनको सादर जो है सम्मान दिया जाए। और इसके बाद लाहौर पाकिस्तान के चेयरमैन को बुलाया जाए, क्योंकि लाहौर श्री प्रभु राम जी के वंशज पुत्र के द्वारा स्थापित किया गया था, इसलिए चेयरमैन लाहौर का ये विधिवत निमंत्रण जाना चाहिए। वो आए या ना आए ये तो एक अलग है, वो अपनी विचारधारा में जिसमें रहें, लेकिन हमारा आपका दायित्व है कि हम उनको सादर आमंत्रित करें। फिर इसके बाद पूज्य महान स्वतंत्रता सेनानी श्री भगत सिंह साहब के परिवार को भी बुलाना, बुलाया जाना चाहिए। फिर नेपाल में नेपाल का जो भी इस समय राष्ट्राध्यक्ष है वो सादर आमंत्रित जनक जी के रूप में किया जाना चाहिए। छत्तीसगढ़ रायपुर का जो भी इस समय करता धरता है, जो वहाँ का उत्तरदायी है, उसको सादर आमंत्रित किया जाना चाहिए। काशी राज जी के इधर से माँ सुमित्रा जी के वंशज के लोगों को भी बुलाना चाहिए। मतलब वर्तमान समय में जो काशी राज के महाराजा हैं उनको भी सादर आमंत्रित किया जाना चाहिए। हमारे पूज्य श्री गुरु नानक गुरु गोविंद सिंह साहब जी के आदेश से निहंगों की जो महान सेना आई थी और जिन्होंने श्री निहंग श्री फ़कीर सिंह खालसा साहब के परिवार के लोग श्री हरजीत सिंह साहब जो इस समय वहाँ पर विशेष भंडारा चलाएंगे, वो सम्मान के साथ उनको पहले आदर सहित इस महान समाज आयोजन में बुलाना, बुलाया जाना चाहिए। मैं तो ये कह रहा हूँ, कंबोडिया है, दक्षिण कोरिया जहाँ पर अयोध्या नरेश, अयोध्या महाराज के पारिवारिक संबंध थे, उन सबके विशेष उच्चायुक्त और या एम्बेसडर जो भी राजदूत साहब हैं उनको सादर आमंत्रित किया ही जाना चाहिए। पूज्य पूर्व प्रधानमंत्री श्री अटल बिहारी वाजपेयी साहब, श्री अशोक सिंघल साहब, और ऐसा नहीं है कि नरसिंहा राव, श्री राजीव संग गांधी साहब ने प्रयास नहीं किया, उनका भी प्रयास था, सभी ने प्रयास किया। हाँ, विरोधियों में कमला त्रिपाठी जी मान्यवर और मान्यवर मुलायम सिंह जी साहब भी, जो अब हमारे मतलब एक तरह से माननीय श्री कल्याण सिंह साहब और श्री छप्पन संतावन ईस्वा पूर्व राजधिराज श्री विक्रमादित्य मतलब महाकाल उज्जैन से भी बुलाया जाना चाहिए। ओरछा रियासत से, जहाँ श्री मधुसूदन जी और श्री कुंवर गणेश जी जो भगवान के स्वरूप को ओरछा ले गए, वहाँ भी निमंत्रण जाना चाहिए। काडागिल चिल करुणाकरण नायर साहब डीएम साहब को भी बुलाया जाना चाहिए, उनके परिवार के लोगों को। श्री गुरगत गुरुदत्त सिंह साहब और श्री अभिराम साहब अभिराम दास साहब, श्री रघुवीर दास जी, श्री दिग्विजय नाथ सिंह गोरखपुर तो उत्तराधिकारी हैं ही वर्तमान में। खैर, लेकिन वहाँ से गोरख मतलब गोरखधाम पीठ से किसी महानुभाव को बुलाया जाना चाहिए। पावन अशोक वाटिका, श्रीलंका। श्रीलंका के जो भी इस समय उत्तरदायी महानुभाव हों, उच्चायुक्त और एम्बेसडर साहब, उनको सादर आमंत्रित किया जाए। अफगानिस्तान, माँ केकई जी का जहाँ मायका था, वहाँ से भी सादर आमंत्रित किया जाए। मतलब किसी को छोड़ा नहीं जाना चाहिए। इस राम जी की पावन अखंड यात्रा में, अद्वितीय और अविरल यात्रा में सबको समाहित किया जाना चाहिए। सबरी माता जी के आश्रम में जो भी प्रबंधक हो उसको सादर आमंत्रित किया जाए। गुहराज निषाद जी के जो प्रबंधक हों वहाँ उनको सादर आमंत्रित किया जाए। किष्किंधा किष्किंधा में बाली सुग्रीव श्री पवन पुत्र हनुमान जी के जो भी स्थान हैं उनके महंतों को, उनके जो भी प्रबंधक हैं उनको सादर आमंत्रित किया जाना चाहिए। जामवंत जी रहे जा रहे हैं, उनको भी जामवंत जी का मंदिर, अरे वाह भाई वाह, उनको भी सादर आमंत्रित करना ही चाहिए। प्रबंधन कमेटी को और जो शीर्षस्थ प्रबंधक हैं उनको इस विषय में विशेष रूप से गौर करना चाहिए कि इस महान आयोजन में जो प्रभु का आयोजन है इसमें कोई आदमी वंचित ना रह जाए। और इसका मैं सबसे बड़ा फार्मूला और सबसे बड़ा सूत्र बता रहा हूँ कि माननीय प्रधानमंत्री जी वीवीआईपी महोदय की ही लाइन में पांच राज सिंहासन खाली डलवाए जाएं इन भूत मृत महान आत्माओं के सम्मान में, और उन राजगद्दी और उन चेयरपर्सन्स के रूप में वो आत्माएं वहाँ पर आकर विराजमान हों और इस महानतम समारोह के वो दर्शन पा सकें। हमारे शास्त्र, हमारी परंपराएं कहती हैं और महान गीता इस बात का संदेश देती है कि आत्मा अजर अमर हैं। अगर आत्मा अजर अमर हैं, ये सिद्धांत जीवांत है, तो आत्माएं अवश्य ही प्रभु राम जी का इस समारोह को देखने आएंगी। और ऐसा नहीं है, श्री रामचरितमानस और रामायण ये संदेश भी देती है कि प्रभु राम जी से मिलने दशरथ जी की आत्मा स्वयं इस मृत्युलोक में आई थी, तो दशरथ जी की भी आत्मा आ सकती है और उनके पूर्वज श्री भागीरथ जी, श्री हरिश्चंद्र जी, श्री रघु जी, अज जी, सबकी आत्माएँ आ सकती हैं। तो पाँच कुर्सी खाली डलवा दी जाएँ उस पंडाल में, उस विशेष समारोह में, जिससे और फिर इसके बाद जब ये समारोह समाप्त हो जाए तो भगवान जी का जहाँ विग्रह स्थापित हो रहा है, उन पाँच सिंहासनों को, उन पाँच राजगद्दियों को वहीं समाहित कर दिया जाए। और एक और, ये चौरासी मिनट का, ये चौरासी सेकंड का जो मुहूर्त है, इसमें उस परिसर में चौरासी दिव्य पौधे भी लगवा दिए जाएँ, जिससे पूरी दुनिया में ये संदेश जाए कि प्रभु राम जी ने चौदह वर्ष अरण्य की अरण्य की संरक्षण किया, अरण्य की वन की सेवा की, जंगल की सेवा की और जंगल को चौदह वर्षों तक रखवाली की और वहीं से महान ज्ञान उन्होंने प्राप्त किया। आप ये क्यों मान रहे हो कि वो ईश्वर थे? उनको सीधे सीधे मानव रूप में आप देखिए, दशरथ नंदन के रूप में देखिए। दशरथ नंदन के रूप में जंगल वनवास में उन्होंने एक दिन बिगर ज्ञान प्राप्त किए नहीं रहे। वो अगस्त ऋषि के पास, वो भारद्वाज ऋषि के पास, वो वाल्मीकि ऋषि जी के पास, वो सभी जी जगह गए। और देखिए, अंत में माननीय प्रधानमंत्री जी के जिह्वा में सरस्वती जी विराजमान हुई और जो श्री राम अंतर्राष्ट्रीय वायु अड्डा का नाम रखा जा रहा था, वो उन्होंने बदलकर श्री वाल्मीकि जी का नाम रखा। और वाल्मीकि जी, अभी किसी ने राम, वाल्मीकि रामायण को पढ़ा या मतलब उस विशेष पे ध्यान नहीं दिया। वाल्मीकि रामायण में वायुयान की इतनी अच्छी डिस्क्रिप्शन है, इतना अच्छा विश्लेषण है कि आज के महान से महान वैज्ञानिक भी अभी उतना शोध नहीं कर पाए होंगे जितना शोध वाल्मीकि रामायण में है। और सत्य तो यह है कि वायु जो यान है और वायुयान के पथ का विवरण वाल्मीकि रामायण में बृहद रूप से दिया गया है। शायद वही ज्ञान और वही आत्मा से विभोर होकर, आत्मिक विभोर होकर माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के साहब के मन में श्री वाल्मीकि जी का महान नाम आया और वो विवादों से भी उन्होंने दूर कर दिया और श्री वाल्मीकि जी के नाम से अंतर्राष्ट्रीय अयोध्या का नाम रखा। इसके लिए मैं अयोध्या, मैं वायुयान के और वायु अड्डे के ऊपर एक अलग से वो बना रहा हूँ, उसको सुनिएगा, बहुत ही सारगर्भित होगा। और वास्तव में श्री रामचरितमानस तुलसीदास जी ने जब लिखी तब वायुयान की कोई आ, मतलब एक तरह से कोई आ, सोच नहीं थी, लेकिन भारत के जो प्राचीन ग्रंथ हैं वो सोच ही देते हैं, वो एक विचारधारा ही देते हैं और वो विचारधारा पूरे मानव की श्रेष्ठतम विचारधारा है।
और वही विज्ञान कर रहा है। आज ढूंढ ढूंढ के वही काम कर रहा है, नया कुछ नहीं हुआ। वास्तव में अयोध्या बदल गई है। अब ये ब्लॉक आप ज़रूर देख लीजिए, इससे आपको अयोध्या आज की स्थिति हो जाएगी। मैं 2009 से 2016 तक रहा। मैं परिवार के एक दो रिश्तेदारों को मैंने बुलाया, लेकिन उस समय जब उन्होंने अयोध्या को देखा था तो उन्हें बड़ा दुख हुआ था। वास्तव में आज वो प्रफुल्लित हैं, आज वो आनंदित हैं, और आनंद का दूसरा नाम ही है प्रभु श्री राम। अंत में फिर बोलिए जय सीता राम। और एक और जय बोलना पड़ेगी आपको, वो श्री हनुमान गढ़ी जी के जो विराजमान हैं, संकट मोचन श्री हनुमान जी की जय हो, क्योंकि लीला सब वही करते हैं। श्री राम जी तो बस आनंद लेते हैं, करता धरता हनुमान जी हैं, और इसमें भी सब करता धरता हनुमान जी ही कर रहे हैं। चलिए साहब, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने समय दिया। इसी तरह के ब्लॉग आपको मिलते रहेंगे, लेकिन निमंत्रण कार्ड इन महान भूआत्मा भूतात्माओं को अवश्य दीजिए श्री चंपक राय साहब और जो भी प्रबंध कमेटी के हैं, वरना ये आत्माएं आपसे बहुत कुपित हो जाएंगी, बहुत कुपित हो जाएंगी। इन आत्माओं के लिए पांच सिंहासन बनाइए और चौरासी सेकंड में चौरासी पौधे लगवाइए उस विशेष व्यवस्था में। मैंने आपको दो शब्दों के लेटर भी लिखे हैं, पत्र मेरे हो सकता है आपके पास पहुंच रहे होंगे, रास्ते में होंगे, और उन पत्रों में मैंने विवरण भी लिखा है और आपसे अनुरोध किया है पांच राज सिंहासन डलवाने का और चौरासी पेड़ उस मुहूर्त में लगवाने का। आगे पीछे तो लगते ही रहेंगे, लेकिन उस मुहूर्त में चौरासी सम्मानित लोगों, महानुभावों के द्वारा वो पेड़ अगर वहाँ परिसर में लगवा दिए जाएं तो मेरी समझ से सारी दुनिया में सबसे बड़ा संदेश पर्यावरण का जाएगा। ना आतंकवाद इस दुनिया में कोई समस्या है, ना सांप्रदायिकता कोई समस्या है। जो युद्ध रूस और यूक्रेन हो रहे हैं, ये सब युद्ध तो छोटे-छोटे वो हैं, लेकिन जलवायु समस्या दुनिया की सबसे बड़ी महानतम समस्या है। और जलवायु समस्या और पर्यावरण की रक्षा के लिए ही भगवान प्रभु श्री राम ने समुद्र से विनय की थी और समुद्र में अपना आणविक तीर का विस्फोट नहीं किया था, नहीं तो समुद्र तो एक मिनट में सूख जाता। ये है महान प्रभु श्री राम जी का महान संदेश। इस संदेश और विचारधारा को हमें जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण की रक्षा के लिए पूरी दुनिया में फैलाने की आवश्यकता है। धन्यवाद। जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद।